हे वोट सब काईस कैसो आप सभी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं शाओमी लेवन लाइट एन्नी 5G स्मार्टफोन के बारे में और इसके हाइपर ओस के अपटेट के बारे में हाइपर ओस और जो एन्डूट 14 का अपटेट है वो आपको इंडिया में कब तक देखने को मिलेगा क्योंकि ग्लोबल में ये जो अपटेट है वो अल्रेडी रिलियस्ट हो चुका है तो वहाँ पर अपटेट का जो वर्जन अमबर है वो क्या देखने को मिला है कितनी अपटेट की टोटल साइज है वो देखने को मिली है और हाँ एक गूड न्यूज है कि एन्डूट 14 का जो अपटेट है वो भी हाइपर ओस अपटेट के साथ में देखने को मिला है तो पूरी न्यूज क्या है इंडिया में यह update कब तक आएगा इसके बारे में आज की इस वीडियो में आप बात करने वाले हैं तो वीडियो को complete coach करते रहे है वीडियो आपको यह पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को like कर सकते हैं और चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि जैसे ही अपडेट इंडिया में रिलिज होगा वीडियो आपको सबसे पहले मारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी तो सबसे पहले guys इंडिया में जब ये update आएगा तो आपको update का version number मिलेगा HyperOS 1.0.3.0 और आपको 4 से 5 GB के approach update की total size है वो देखने को मिलेगी और जो global में update आया था ना उसका भी same version number था और update की size है वो आपको 4 GB के approach देखने को मिलेथी आप आपकरतें Android 14 का update है वो इंडिया में मिलेगा या फिनी तो जो global में update आया है ना वो HyperOS with Android 14 के साथ में मिला है तो इंडिया में भी आप लोगों को Android 14 का update है वो confirmly देखने को मिलेगा यार दो साल से उपर इस smartphone को हो चुके है और Xiaomi की तरफ से Android 14 का update है वो साथ में provide किया गया है जो की काफी एक अच्छी बात है आप लोग समझे लिए ना दो साल पहले के smartphone है उनके अंदर Xiaomi की तरफ से कोई भी latest Android का update है वो provide नहीं किया जाता है लेकिन Xiaomi ने उस टाइम पे promise कियेते है कि तीन बड़े update है वो आपको मिले यह update है वो आपको इंडिया में कब तक देखने को मिलेगा तो गई इसके लिए आप लोगों को wait करना है 20 डेस का 15 से 20 डेस के अंदर यह जो update है वो आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा 7 से 8 डेस पहले यह update है वो global में already आपर आ चुका है आप लोग हमारे चैनल पर वीडियो है वो भी जल्दी है आने वाली है तो आप लोग उसका wait कर से तो मैं आपको बदा दूगा कि कौन बॉन से features है वो आपको global वाले update के अंदर मिले है और same features है वो आपको Indian version है उसके अंदर भी देखने को मिलेंगे तो 20 डेस का wait कर लो उससे पहले पहले यह update है वो आ आप लोगों को one hour के अंदर ही इस update को install करना होगा नहीं तो आप लोग और 10 days extra वो आपर मान सकतो अप्टेट पप्लिकली रोल आउट होने में 10 दिनों का और समयना वो आपर लगेगा तो first बारी में अगर update करना चाहते हो तो चैनल को subscribe करने ना ताकि जैसे ही update रिलीज होता बिल जाएगी मैं मिलता है आप लोगों से next video में जेहिंद वन्दे मात्रम